अब ही हम बात करेंगे वेस्टीबूलर स्टीमिंग के बारे में इसके पहले हमने टेक्टाइल स्टीमिंग के बारे में यह करा था अब हम बात करेंगे वेस्टीबूलर स्टीमिंग क्या होता तो देखते हैं कि वेस्टीबूलर स्टीमिंग अब जैसे वेस्टीबूलर टर्म किसमें बैलंस से रिलेटेड है और वेस्टिबूलार बांप हम लोगा एक यूज करते हैं तो यह होता है। देखा होगा कि वह एक पैटन होता कुछ वच्छ ऐसे करते रहें गे किसी नहीं किसी नहीं किसी पर अरगए लोग गिर जाएंगा मतलब कि आप जैसे चल रहा है आपने जैसे पकड़ा पूरी तरह से भार आप पे छोड़ देगा वो चीज भी इसी में आता है वेस्टिबूलर स्टीमिंग में ही हाइट एक एवरेज है तब तहां तक ठीक है वहां तक ठीक है लेकिन जैसे ही थोड़ी हाइट बढ़ती है तो उचे हाइट पे जैसे बच्चा जाएगा या फिर उचा चड़ना हो कहीं पे तो उससे वो डरना शुरू कर देता है यह भी वेस्टिबूलर स्टीमिंग में आत यह जएविए जो हमारे यह में होता है है कि यह फिर वेस्टिबूलर स्टीमिंग में को मैनेज करने के लिए इसकानां है वैसे ही वेस्टिबूलर बोड हमारे यह में होता है कि आगक्विंटीबूलर बोड पर बच्चे को खड़ा खरा रहे हैं उसको साथ में एक बैलन्सिंग प्रॉपर करने के लिए एक मेडीशिण बॉसे बॉडकी का जैसा बच्चा हो जितना हो हैंडल कर सकता है उस हिसाब से उसको बॉल दे दिया जाता है तो जनरली एक केजी या दो केजी का मेडिसीन बॉल हम लोग योज करते हैं कि वेस्टिबूलर वोट पर खड़ा कर दिया और वो थोड़ा सा डगमगा रहा और इसका प्रॉपर बैलेंस बन रहा तो प्रॉपर बैलेंसिंग करने क लिए उसके बाद जीम बॉल वाली एक्टिविटी भी कराते हैं उसको यह जम कराके फिर लेटा दिया पीछे की तरफ हाथ रखवा दिया तो यह सारी एक्टिविटीज कराते हैं तो इससे क्या होता है कि वेस्टिबूलर स्टिमिंग का यह कम होता है और बच्चों में बै उनमें भी यह उसकी प्राब्लम होती है उसको रोकना होता है उसको बैठाना होता है मैं बार बार बूलता हूं कि कभी भी कोई भी exercise सब सोरी कह जो करते है अ में हुसा पूजांई करते हैं पढाई करने텐 के लिए बैठते हैं गहां चेयर लेके और टेबल पर बैथेंगे टेबल चेयर के साथ बैठेंगे तो उसके श्टनेट बाइटके पढ़ेंगे ज्यादा देर तक बढ़ पाएंगे, बेड पे लेटके ज्यादा देर तक नहीं पढ़ पाएंगे तो किसी भी मुवमेंट को स्टार्ट करने के लिए एक स्टार्टिंग पोजिशन आइडियल पोजिशन होता है तो यह जो एक्टिविटी भी आप कराते हैं बच्चों को इसमें एक आइडियल पोजिशन होना चाहिए कि उसमें बैठा के बच्चों के एक्टिविटी या तो पाल्थी मा बैठना जो common भासा में बोलते हैं उसको squat sitting बोलते हैं squat sitting मतलब Indian toilet में जैसे हम लोग बैठते हैं squatting में ही बैठते हैं तो squat sitting में बैठाएं बच्चों को और थोड़ी देर तक उनको वैसे ही भले कुछ दिन तक उनको दर्द होगा बच्चे जनरली भागना चाहते हैं इधर से उधर इधर से उधर भागते रहते हैं तो शुरू में वह ऐसे बैठना चाहेंगे नहीं लेकिन आपको फिर भी थोड़ा थोड़ा टाइम डियोरेशन पर उनको बैठाना होगा फिर थोड़ा दिजिये फिर गैप दीजिए करके एसे जब बेठाएंगे इसके साथ साथ अब ही इस तब बच्चिय के लिए जैसे dauते स्पेस पाले लेकिन जहां भी कंशोद यदिश काला गारे टे JUST बच्चा डरेगा तो उसको ट्रेन करने के लिए किजिए कि पहले वाइड सर्फेस लेजे कोई भी चोड़ा यह हो लंबा चोड़ा सर्फेस हो उस पे आप खड़ा करेंगे तो उसको दिखेगा कि अच्छा हम बीच में हैं सराउंडिंग में बहुत सारे बहुत सारे स्पेस ह हम गिर नहीं पाएंगे तो क्या करेंगे कि उस पे ठीक रहेगा लेकिन जैसे ही पतले यह पर खड़ा होगा तो चिलाना सुरू करते हैं तो नीचे मैट वगएर लगा के हम धीरे-धीरे हम लोग जंप कराना सुरू करते हैं उससे जंप कराने से कहा होगा कि धीरे-धीरे- हो जाएगा और तब वो अराम से स्थेर बैठके जो बॉडी शेकिंग कर रहा था जो बॉडी मुब्मेंट कर रहा था आणि यूजू़ consistent जो कर रहा था वो सारी चीज वो बंद कर देगा अब मेनने जैसा बोला कि स्टीमिंग का निचर जेन्रली बच्चों में सारे associated problems है जिसमें visual streaming है उसमें tactile streaming मिलता है और detrim मिलता है vestibular streaming मिलता है तो इन सारे बच्चों में solution जो जो हम जैसे जैसे बता रहे हैं अलग-अलग इसलिए बता रहे हैं ताकि आप हम से सवाल पूछ सकते हैं YouTube में कमेंट अगरे कर सकते हैं और आप सवाल पूछेंगे अभी हम आपके सवाल हमारे जवाब सीरीज पहले जो हमने सुरू किया था उसमें चार-पांच वीडियो मैंने डाले थे बीच में समय के अभाव में मैंने नहीं डाला है तो अब जि झाई है नहीं चाहिए क्या है नहीं है कुछ भी नहीं पूछ तो वो सवाल एक्म्नोर कर देते हैं गृषिन देंगे वह साजाव हम आपके वीडियो बनाएंगे आपके सवाल हमारे जवाब में व्यावा हैना DR आपकर दूर हो यह snack तो बस वेस्टिवलर स्टीमिंग में इतनी ही चीज़ें आप करेंगे तो इतनी ही से बच्चा सुधर जाएगा उसके फीजिकल एक्टिविटी आप यह कर सकते हैं फुटबॉल वगरा जो होता है ग्राउंड में बच्चे को 5-7 बच्चों को ले यह बॉल इधर से उदर फे झाल